नमस्कार, नो बकवास टेक की बात, मैं पीके आपके साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे video editing app के बारे में जो कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन और आईफोन दोनों में अवेलेबल है और इसमें आपको वाटरमार्क नहीं मिलता है। जी हाँ, वाटरमार्क बिल्कुल नहीं मिलता और बिल्कुल इन शॉट जैसे फीचर्स हैं इसके। काइन मास्टर और इन शॉट के बाद यदि मैं किसी video editing app को प्रेफर करता हूं तो वो ये है। नया आया है मार्केट में, पाँच मिलियन इसके डाउनलोड हो चुके हैं, प्ले स्टोर पे उपलब्ध है और इसका नाम है VITA. और इसकी सबसे अच्छी बात मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको मिलता है वीडियो Template. जी हाँ, इसमें छोटे-छोटे ट्रेंडिंग वीडियोस के टेम्पलेट्स होते हैं जिसे आप देख सकते हैं। देखने के बाद आप वैसे का वैसा सेम टू सेम वीडियो अपने ऊपर शूट करके बना सकते हैं, जो कि काफ़ी आसान है। तो आज के इस वीडियो में वही बताने वाला हूं कि आपको टेम्पलेट्स का यूज़ कैसे करना है और उसके बाद देखेंगे कि इस video editing app के फीचर्स क्या हैं, कैसे हैं। तो चलिए देखते हैं हम अपने फ़ोन के स्क्रीन रिकॉर्डिंग में। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले क्या करना है, इस VITA app को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है आपके एंड्रॉयड फ़ोन में और इसे कर लेना है ओपन। तो ओपन करते ही आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ ऊपर सबसे ज़्यादा ऊपर देखिए आप, यहाँ पे एक heart, all, tutorial, new, popular, photo, यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं। और ये जो ऑप्शंस हैं इसके नीचे जो आपको ये वीडियोस दिख रहे हैं ये हैं आपके वीडियो टेम्पलेट्स। तो हम यहाँ पर आ जाते हैं अभी पॉपुलर वाले ट्रेंड में और यहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा कि इन टेम्पलेट्स के जैसा सेम टू सेम वीडियो आप भी बना सकते हैं और उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट उस Template को सेलेक्ट कर लेना है जिसे आप यूज़ करना चाहते हैं और उसके बाद वैसे का वैसा क्लिप आपको अपने फ़ोन से रिकॉर्ड कर लेना है आपके फ़ोन में, या यदि पहले से वो क्लिप्स अवेलेबल हैं आपके फ़ोन में तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर मैं ये वाला Template जो है अभी आपको शो कर रहा हूँ।
Da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of. Da, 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 da.
तो जैसा कि आपने यहाँ देखा कि यह एक Template है और इसी Template को मैं यूज़ करना चाहता हूँ अपने ऊपर। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने ऑलरेडी अपना दो वीडियो क्लिप जो है वो शूट कर रखा है। यहाँ पे देखिए, एक ये पहला वीडियो क्लिप है जिसमें मैं कपड़े लेकर बैठता हूँ और ये दूसरा वीडियो क्लिप है जिसमें मैं वह उन्हीं कपड़ों को पहनकर उठ जाता हूँ। तो ये दो वीडियो क्लिप्स मैंने 12 और 14 सेकेंड्स के अपने फ़ोन में सेव कर रखा है और अब मैं इसे कर लेता हूँ क्लिक और यहाँ पर आप नीचे यहाँ ब्लू कलर से यूज़ नाउ पर जैसे ही टच करेंगे ये आ जाएगा इस तरीके से। और यहाँ पर नीचे देखिए वन एंड टू लिखा हुआ है, तो वन नंबर का क्लिप आपने कर लेना है सेलेक्ट। तो चलिए मैं वन नंबर का क्लिप सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ये देखिए वन नंबर का क्लिप सेलेक्ट हो चुका है, यहाँ पर नीचे ये आ चुका है 3.9 सेकेंड्स और टू नंबर का क्लिप जो है ये ये भी सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ इस ब्लू एरो पे राइट वाले पे टच कर देना है। अब वो आपके क्लिप्स जो हैं यहाँ पर इंपोर्ट हो गए।
Da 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 da.
लेकिन यहाँ पर आपको एक इश्यू है, आपको यहाँ पर इसका करना है एडजस्टमेंट। तो यहाँ एडिट पे आप टच करेंगे, फिर से आप एडिट पे टच करेंगे और आपने कुछ नहीं करना है, just move this clip, touch and drag, touch and drag. आप कहाँ से कहाँ तक रखना चाहते हैं। ये जो वाइट फ्रेम दिख रहा है ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसका एंड पॉइंट है, तो आप कहाँ से रखना चाहते हैं। तो ये हो गया, ये हो गए मेरे, तो यहाँ हो गई मेरे इस वीडियो क्लिप की सेटिंग और मैं इसको कर देता हूँ टिक। अब यहाँ पर मैं दूसरे क्लिप की सेटिंग कर रहा हूँ जहाँ पर मैं इस नए कपड़े के साथ उठता हुआ दिखूंगा, तो इसके लिए भी मैं एडजस्ट कर रहा हूँ। ये देखिए ड्रैग करके, ये देखिए, तो अब मैंने इसको एडजस्ट कर दिया है।
When I top, then your girl gave me just a little bit of.
यहाँ ये देखिए, ये अब हमारा क्लिप जो है ऑलमोस्ट बन चुका है। तो इस तरीके से आप फिर यहाँ ऊपर राइट साइड में यहाँ ब्लू कलर के अंदर जो एक्सपोर्ट लिखा हुआ है उस पर आप जैसे ही टच करेंगे ये आपका वीडियो सेव होने लगेगा और सेव होके आपके गैलरी में चला जाएगा। फिर वहाँ उस गैलरी से आप उस वीडियो क्लिप को अपना व्हाट्सएप स्टेटस लगा सकते हैं या जहाँ आप यूज़ करना चाहते हैं वहाँ यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके के इसमें कई सारे टेम्पलेट्स जो हैं आपको इसमें मिल जाते हैं और डेली कई सारे टेम्पलेट्स इसमें आपको VITA वाले अपडेट करते रहते हैं। तो अब आइए हम यहाँ पर देखेंगे इसका वीडियो एडिटिंग वाला फीचर। तो वीडियो एडिटिंग यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पर प्लस साइन पर चले जाना है। यहाँ से आपको कोई भी एक क्लिप जो है वो सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद वो आपके टाइमलाइन पर यहाँ इंपोर्ट हो जाएगा और उसके बाद उस क्लिप के साथ आप एडिटिंग वाले सारे फीचर्स यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ देखिए ये इंपोर्ट हो रहा है और इस ऐप को यूज़ करने के लिए आपके पास अच्छे स्पीड वाला इंटरनेट होना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पर ये टाइमलाइन पर आपको यहाँ पर ये 18 सेकेंड्स का जो क्लिप हमने इंपोर्ट किया था वो यहाँ पर अब आ चुका है। तो अब यहाँ देखिए सबसे पहला ऑप्शन है एडिट का। इसमें आपको स्प्लिट का ऑप्शन मिल जाता है, स्पीड ऑप्शन है, रिवर्स ऑप्शन है, वॉल्यूम, आप इसका ओरिजिनल वीडियो का वॉल्यूम अधिक या कम कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं। यहाँ देखने में ये इन शॉट जैसा ही दिख रहा है, तो इसके सारे फीचर्स भी लगभग उसी तरीके के हैं। तो यहाँ आपको नीचे ऑप्शन मिल जा रहा है स्प्लिट का, स्पीड का, रिवर्स का, वॉल्यूम का, कॉपी का, डिलीट का, रोटेट का एंड रिप्लेस का।
बैक आ जाने के बाद आप देखिए एडिट के बाद आ जाता है रेशियो। रेशियो में आपको सेम वैसे ही मिल जाते हैं, कौन सा रेशियो आप रखना चाहते हैं, four is to five, nine is to sixteen, sixteen is to nine, जो भी आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से वो अपने आप को बदल ले रहा है। यहाँ पर आप ऐड म्यूज़िक कर सकते हैं। डायरेक्ट ऐड म्यूज़िक पे जैसे आप टच करेंगे, यहाँ पे आपके फ़ोन गैलरी में, ये फ़ोन गैलरी नहीं, ये VITA गैलरी है, ये VITA वाले जो अपना म्यूज़िक दे रहे हैं वो है। फिर इसमें म्यूज़िक इफेक्ट्स भी इन्होंने दे रखा है प्रीलोडेड, इसे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। आपके डिवाइस में जो साउंड्स हैं वो आप इसमें प्ले करके यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये funny sound effects for videos, ये वाला साउंड ट्रैक मैंने अभी टच किया है, तो ये अभी प्रोसेसिंग हो रही है। प्रोसेसिंग होने के बाद आप उसका साउंड यूज़ कर सकते हैं। इवन आप किसी वीडियो का भी साउंड इसमें यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल इन शॉर्ट के जैसे। अब अगला ऑप्शन जो आता है वो है इफ़ेक्ट्स का, जो छोटे छोटे साउंड इफ़ेक्ट्स जो होते हैं वो हैं, ये देखिए, तो ये सब भी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप उस पर टच करेंगे, यहाँ पे यूज़ का ऑप्शन आता है, ये ये देखिए यहाँ पे टाइमलाइन पे नीचे आ चुका है वो। और यहाँ पर आपको फिर इस साउंड को एडिट करने का भी ऑप्शन यहीं पे मिल जाता है, फेड इन फेड आउट, और इसका वॉल्यूम अधिक या कम करने का ऑप्शन आपको इस एडिट से मिल जाता है। फिर इसी को यदि आप डुप्लीकेट करना चाहें तो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं इन दो ऑप्शन से। डिलीट करने के लिए यहाँ पे डिलीट ऑप्शन भी दिया हुआ है। तो फिर चले जाते हैं हम लोग बैक। बैक में आने के बाद अभी यहाँ तीसरा ऑप्शन जो देखते हैं, पहले हमने देख लिया एडिट, फिर देख लिया रेशियो, फिर अब देखते हैं इफेक्ट्स। तो इफेक्ट्स में आपको टच करना है, यहाँ पे बहुत सारे आपको इफेक्ट्स आ जाते हैं। ये सारे इफेक्ट्स आपको डाउनलोड करने पड़ेंगे। डाउनलोड करके आप इन इफेक्ट्स को यूज़ कर सकते हैं। फ्रेम्स है, रेट्रो है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हार्ट है, नेचर है, तो आप कोई सा भी इसमें से यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए
धीरे धीरे आराम से टूट जाएगा।
बैक आने के लिए यहाँ पर बैक एरो है लगा हुआ। फिर टेक्स्ट का ऑप्शन है, टेक्स्ट आप डाल सकते हैं, टेक्स्ट को आप एडिट कर सकते हैं, लंबा चौड़ा कर सकते हैं, उसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत सारे फॉन्ट्स हैं जिससे आपने फर्स्ट टाइम अगर यूज़ कर रहे हैं तो वो सब आपको करना पड़ेगा डाउनलोड। टेक्स्ट का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं, उसमें शेडो डाल सकते हैं, बॉर्डर डाल सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो कुल मिलाकर ये बहुत ही अच्छा ऐप दिख रहा है मुझे। अब चले आते हैं फिर से बैक, टेक्स्ट हो गया, स्टिकर का भी ऑप्शन आपको यही मिल जाता है। म्यूज़िक ऐड करने का तो हमने अभी देख ही लिया। फिल्टर, अभी इसे मैं जानबूझकर जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, फिर आपको वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको इस ऐप के जो छोटे-छोटे फीचर्स हैं उस पर छोटे-छोटे वीडियोस बनाकर मैं डालूंगा। तो कुल मिलाकर यह इनशॉट जैसा ही है, यूज़ करने के लिए आप बिल्कुल इसे यूज़ कर सकते हैं। और आप वीडियो जैसे ही आप इसमें एक्सपोर्ट करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर कोई भी ऐड भी देखने नहीं मिल रहा, इसमें आपको अभी कोई भी वाटर मार्क भी नहीं देखने मिल रहा है। तो है ये बहुत अच्छा है, फ्री है, एकदम फ्री है, एकदम फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं।
तो गाइज़ दोस्तों, आप इस ऐप को ज़रूर से इंस्टॉल करें और एक ट्राई ज़रूर दें। कोई दिक्कत आती है तो मुझसे कमेंट में पूछें। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए इस तरह की वीडियोस लाते रहते हैं। तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सुरक्षित रहें, अपने आप को सुरक्षित रखें। जय हिंद, जय भारत।